हेलो एवरीवन, आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। और काफ़ी समय बाद मुझे वीडियोस बनाने का मौका मिल रहा है आप लोगों के लिए। और अब जो है कंटेंट जो है रेगुलर रहेगा और जो भी एकेडमिक मैं सेशंस आगे कंटिन्यू करूँगा। उससे पहले एक दो इन्फॉर्मेशन मुझे देखने के लिए मिला तो मैंने सोचा कि इसको आपके साथ शेयर कर देता हूँ, क्योंकि पास्ट में पिछले एक साल में लगभग कई बार कई लोगों ने मुझसे ये इस बारे में पूछा है, तो इसको थोड़ा सा क्लेरिफाई कर देते हैं। उसके बाद जो है बाकी एकेडमिक कंटेंट जो भी मुझे मैंने बना रखा है अब आप लोगों के लिए, उसको मैं अपलोड करूँगा। ओके, तो इसको एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन है, देख लीजिए, अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको जानना चाहिए। और अच्छा, एक बात और कि कुछ लोग जो है वो प्रैक्टिस सेशन जो मैं करवा रहा था mains का क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में, उसको कई सारा मैसेज आया है कि उसको कंटिन्यू करने के लिए, तो ठीक है करवाएंगे उसको, है ना, इस महीने और अगले महीने भी करवा देंगे। तो उम्मीद करते हैं एक डेढ़ महीने और आप उसको देखेंगे और प्रैक्टिस करेंगे तो डेफिनेटली आपका आंसर राइटिंग में काफ़ी सुधार हो जाएगा, है ना। तो वो ना सिर्फ JPSC बल्कि बीपीएससी में भी आपको काम आएगा। सिमिलर मार्क्स का क्वेश्चन वहाँ भी पूछा जाता है, तो ऐसा कुछ है नहीं। mains का तैयारी तो अगर सिविल सर्विसेज का कर रहे हैं तो mains का तैयारी तो ज़रूरी है ही, तो आप वहाँ पर से आंसर राइटिंग आप सीख सकते हैं, तो उसको करवाते रहेंगे, ठीक है, उसके लिए टेंशन नहीं लेना है। और बाकी जैसे मैं करवाता था करेंट अफेयर्स वगैरह, क्विज़ वगैरह, वो सब भी करवाता रहूँगा आगे। ओके, तो ठीक है, आज का जो वीडियो बनाने का मेरा मेन एम था वो एक दो इन्फॉर्मेशन आपको देना था, ठीक है। तो regardless the status of your result, इसको आप जान लीजिए, ये फ्यूचर में काम ही आएगा। ओके, तो इसके बारे में पॉइंट ये है कि आप में से कई लोग पूछते थे कि mains का एग्ज़ाम जो है कुछ पेपर आप हिंदी में और कुछ इंग्लिश में दे सकते हैं या नहीं, ठीक है। पार्टिकुलरली कई लोग ऐसा मैसेज करते थे कि साइंस एंड टेक का वो इंग्लिश में देना चाहते हैं क्योंकि वहाँ पर टेक्निकल लैंग्वेज होता है थोड़ा, तो इंग्लिश में थोड़ा सुविधा होता है, और कुछ बाकी पेपर्स हिंदी में। तो नहीं, ऐसा नहीं कर सकते हैं, ठीक है। ये सब आपको सिर्फ हिंदी या सिर्फ इंग्लिश में ही चारों पेपर लिखना होगा, जो जीएस का पेपर होता है, पेपर थ्री फोर फाइव सिक्स, है ना। लैंग्वेज पेपर छोड़कर बाकी जो चारों जीएस का पेपर है वो सब आपको किसी एक ही लैंग्वेज में देना होगा, या तो आप इंग्लिश में दीजिए या आप हिंदी में दीजिए। JPSC जो नोटिफिकेशन निकाला था शायद तेरह तारीख को, उसमें भी ये बात लिखा हुआ था कि जो मुख्य परीक्षा है उसके लिए आपको हिंदी या इंग्लिश में से किसी एक को चूज़ करना पड़ेगा, ठीक है, मुख्य परीक्षा का लैंग्वेज लिखने के लिए। और ये जो फॉर्म आया है दो दिन पहले, उसमें भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको mains का जो लैंग्वेज रहेगा, मीडियम लिखने का, उसको आपको सेलेक्ट करने के लिए बोला जा रहा है। वहाँ पर इंग्लिश और हिंदी का ऑप्शन आ रहा है, है ना। सिमिलरली इंटरव्यू के लिए भी आपको यहाँ पर दिया हुआ था कि हिंदी या इंग्लिश में से किसी एक को चूज़ करना है, और वो चीज़ आपको mains के फॉर्म में भी यहाँ पर दिया हुआ है, आप देख सकते हैं, हिंदी या इंग्लिश में से किसी एक को चूज़ करना होगा। तो जिसमें आप फ्लुएंट हैं उसमें आप हमेशा देने के लिए तैयार रहिएगा, ठीक है। और ऐसा नहीं है कि mains जिस लैंग्वेज में आप देंगे उसी लैंग्वेज में आपको इंटरव्यू भी देना है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। यहाँ पर कोई भी ऑप्शन जो है वो ब्लॉक नहीं हो रहा है। जैसे ऐसा नहीं है कि आप mains अगर इंग्लिश चूज़ कर लिए तो इंटरव्यू के लिए भी आपको इंग्लिश ही चूज़ करना है, वो आप हिंदी में भी कर सकते हैं, वैसा कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर दोनों ऑप्शन ओपन हो रहा है, कोई भी ब्लॉक नहीं हो रहा है, ठीक है। तो ये एक मैसेज था, कई लोग पूछे थे तो मुझे लगा कि मे बी ढेर सारे लोगों को इस बारे में कन्फ्यूज़न हो सकता है, तो इसलिए मैंने इसको बता दिया आपको, ठीक है। और दूसरा एक जो है ये मेरे तरफ से सजेशन है बस, ये कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है आप लोगों के लिए। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन का आपको सर्टिफिकेट अपलोड करने के लिए बोला जा रहा है, ठीक है। तो ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट यहाँ पर है। तो एक्चुअली एक छोटा सा इवेंट हो गया था लास्ट टाइम बीपीएससी में, तो मैंने सोचा कि उस बारे में आपको बताए थे, अगर ऐसा किसी के साथ केस है तो अपना भाई देख लीजिएगा। हुआ क्या था कि लास्ट टाइम बीपीएससी के असिस्टेंट इंजीनियर के एग्ज़ाम में जो आपको वो, वो लोग प्रोविजनल सर्टिफिकेट जो मिलता है ग्रेजुएशन के बाद, उसको वो लोग मतलब नहीं मान रहे थे, ठीक है। फिर हाई कोर्ट का रूलिंग वगैरह आया तो फिर मान गए, अलग बात है, लेकिन ये सब जो है राउंड अबाउट में थोड़ा सा घूम कर जाना पड़ा था। तो पॉइंट मेरा ये है कि जो भी आप लोगों के पास अगर ओरिजिनल डिग्री सर्टिफिकेट नहीं है तो आप लोग कोशिश कीजिए कि उसको निकलवा लेने का, है ना। वैसे मुझे नहीं पता कि किस किन कॉलेजेस में ये मिलता है इस तरह का डिग्री सर्टिफिकेट और किन में नहीं मिलता है, है ना। कई लोगों को मे भी हो सकता है सिर्फ यूनिवर्सिटी से ही एक ही सर्टिफिकेट मिलता होगा, I do not know about that. लेकिन जिनके पास भी प्रोविजनल सर्टिफिकेट जैसा कुछ है जो कॉलेज की तरफ से दिया गया है डिग्री कंप्लीट करने के बाद, है ना, तो आपको मैं बस ये इवेंट बता देना चाह रहा था। वैसे यहाँ पर भी वैसा कुछ लिखा हुआ नहीं है और वहाँ पर भी कोई प्रॉब्लम फाइनली हुआ नहीं, लेकिन ये सब प्रकरण हो गया था थोड़ा सा कि प्रोविजनल सर्टिफिकेट होने की वजह से थोड़ा प्रॉब्लम हो गया था, ठीक है। तो बस यही एक छोटा सा क्लैरिफिकेशन था कि अगर समय है आपके पास तो ओरिजिनल डिग्री सर्टिफिकेट निकलवा लीजिएगा। एक्चुअली हमारे कॉलेज में भी हम लोगों को प्रोविजनल डिग्री सर्टिफिकेट ही दिया गया था इनिशियली, ठीक है। बाद में फिर यूनिवर्सिटी से हम लोगों ने सर्टिफिकेट लिया था अपना ओरिजिनल डिग्री सर्टिफिकेट जिसको बोलते हैं। तो ये एक छोटा सा मसला था, तो मैंने सोचा कि आपको इसके बारे में थोड़ा सा क्लेरिफिकेशन दे देते हैं ताकि बाद में कोई प्रॉब्लम ना हो। वैसे यहाँ पर वैसा कुछ नहीं लिखा हुआ है, ठीक है, बस लिखा है कि मूल प्रति यानी ओरिजिनल कॉपी आपके पास होना चाहिए जो भी आपका सर्टिफिकेट है। यहाँ पर वो सब के बारे में बात नहीं किया गया है, ठीक है। तो मैं बस ये एक पर्सनल एक्सपीरियंस है आपको इस बारे में बता देना चाहता था कि प्रोविजनल सर्टिफिकेट होने की वजह से एक बार प्रॉब्लम थोड़ा सा हो गया था बिहार में, और फिर वो लोग जो है ओरिजिनल सर्टिफिकेट डिमांड कर रहे थे। तो बस यही है, एक छोटा सा वीडियो था आप लोगों के लिए। बाकी जो भी अभी आप लोग तैयारी कर रहे हैं बिहार के लिए भी, तो अच्छे से तैयारी कीजिए। कंपटीशन बहुत टफ है वहाँ पर भी, है ना। लगभग आप देखें दो तीन दिन पहले पेपर में आया हुआ था कि लगभग पाँच लाख स्टूडेंट जो है सो फॉर्म भर चुके हैं। हालांकि ठीक है, वो नंबर से डरना नहीं है, नंबर तो कुछ भी हो जाए, रियल कंपटीशन जो है सो वो कम ही स्टूडेंट्स के बीच होता है, उससे उतना परेशान नहीं होना है। लेकिन तब भी आप समझ ही पा रहे हैं डेढ़ सौ मार्क्स का एग्ज़ाम है और लगभग जो है अगर ढाई तीन चार लाख स्टूडेंट भी पहुंचते हैं एग्ज़ाम देने के लिए, उन्हीं उसी डेढ़ सौ में से उन सभी को कोई ना कोई मार्क्स आएगा, है ना। तो यहाँ एक एक मार्क्स पर जो है सो हज़ार हज़ार लोग बैठे होते हैं हर एक मार्क्स पर। तो आप समझ सकते हैं कि कंपटीशन का लेवल जो है बहुत टफ होने वाला है वहाँ पर। तो अच्छे से तैयारी कीजिए और बाकी यहाँ पर के रिज़ल्ट के बारे में तो अभी देखिए क्या होता है, उसके बारे में तो ज़्यादा जानकारी नहीं है। जो अभी स्टेटस चल रहा है कि फॉर्म वॉर्म आ गया है, भरना है आपको। और उसके अलावा देखिए रिज़ल्ट का फिर क्या ही होता है, अभी तो न्यूज़ वगैरह में कुछ वैसा आया नहीं है, देखते हैं। तो बस यही एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन था। एकेडमिक जो भी मैं आपको कंटेंट दे रहा था वो सब अभी आपको देता रहूँगा आगे आगे भी, ओके। और हतोत्साहित नहीं होना है, डिस्करेज नहीं होना है, ठीक है। आपका रिजल्ट का स्टेटस जो भी रहा हो उसके वजह से, और अपने आप पे भरोसा रखिए, कॉन्फिडेंस रखिए, ठीक है। कई बार चीज़ें जो है वो लगता है ऐसा बस से बाहर हो रहा है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। आप हौसला बनाए रखिएगा और लगे रहिएगा तो फिर एक ना एक दिन सब सही ही होगा, ठीक है। नहीं तो अगर आप पहले ही ऐसा मान लीजिएगा कि अपना तो कुछ भी नहीं हो सकता है, इधर तो सब कुछ भी सही नहीं है, ऐसा सोचिएगा तो फिर तो फिर क्या ही कहा जाए। इसीलिए हिम्मत नहीं हारना है, लगे रहिए। और ठीक है, हम लोग फिर बाकी विषयों पर धीरे धीरे अब बात करेंगे, ओके। उम्मीद है कि अब मैं रेगुलर रह पाऊँगा यहाँ पर, आप लोग भी बने रहिए। Thank you.